Hello student, my name is Anshuraj Gupta and welcome to Anshu biology education centre. आज हम लोग ऑब्जेक्टिव देखेंगे Biodiversity का। चैनल पर जो भी नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, in a national park protection is provided to. National park में जो है ना किसको प्रोटेक्ट किया जाता है? फ्लोरा को, फौना को, या बोथ ए एंड बी को, या इकोसिस्टम को? नेशनल पार्क में जो है ना फ्लोरा और फौना दोनों को प्रोटेक्ट किया जाता है। फ्लोरा यानी प्लांट और फौना यानी एनिमल, तो प्लांट एंड एनिमल दोनों को जो है ना नेशनल पार्क में प्रोटेक्ट किया जाता है। Gir sanctuary is famous for bird, lion, crocodile, rhinoceros. Gir sanctuary जो है ना ये फेमस है लायन के लिए। Indian rhinoceros is a natural inhabitant of which Indian state? Himachal Pradesh, Assam, UP या Bihar? इसका करेक्ट आंसर होगा Assam. Which does not occur in biodiversity hotspot? Biodiversity hotspot में नहीं अकर होता है। Species richness, endemism, accelerated species loss, lesser inter specific competition. यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा लेसर इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन, ये अकर नहीं होगा Biodiversity हॉटस्पॉट में। Which one of the following has maximum genetic diversity in India? Maximum genetic diversity के बारे में बोला जा रहा है। टी, मैंगो, टीक या वीट? इसका करेक्ट आंसर होगा मैंगो। मैंगो जो है ना ये करेक्ट आंसर है। जेनेटिक डाइवर्सिटी यहाँ पे सबसे ज़्यादा इसी का है। Tiger is not a resident in national park. Tiger जो है ना वो कौन से नेशनल पार्क में जो है ना नहीं है? Sundarban, Jim Corbett, Gir, Ranthambore. Sundarban, Jim Corbett और रणथंभौर ये तीनों में जो है ना ये तीनों में है, पर गिर, गिर में नहीं होगा। ये फेमस है लायन के लिए। Status of red panda is, red panda का स्टेटस क्या है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड है या इंडेंजर्ड है या वल्नरेबल है या एक्सटिंक्ट है? रेड पांडा जो है ना ये इंडेंजर्ड है। Which is hotspot of biodiversity in India? Aravalli, Western Ghat, Eastern Ghat या ऑल ऑफ these. इसमें से जो है ना Biodiversity हॉटस्पॉट कौन है? यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट जो है ना ये Biodiversity हॉटस्पॉट है। Which of the following is an example of ex situ conservation? Ex situ conservation कहने का मतलब है नेचुरल से रिलेटेड नहीं होगा। अगर इन सेतु अगर रहता तो नेचुरल से रिलेटेड होता। नेचुरल से रिलेटेड जो कंजर्वेशन किया जाता है प्लांट और एनिमल को उसको बोलेंगे इन सेतु। और एक सेतु जो है ना ये ह्यूमन के द्वारा कंजर्वेशन किया जाता है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल क्या होगा एक सेतु कंजर्वेशन का? Sacred grove, seed bank, national park या ऑल ऑफ these.
Ex situ conservation का एग्जाम्पल होगा सीड बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, which one of the following is an endangered plant species of India. Endangered plant species के बारे में पूछा जा रहा है। रोवोल्फिया, सर्पेंटिना, सेंटलम, अल्ब्यूना, साइकस बेडोनिया या ऑल ऑफ these. यहाँ पे क्या करेक्ट आंसर होगा? यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा all of these. All of these होगा करेक्ट आंसर। ये तीनों जो है ना इंडेंजर्ड प्लांट स्पेसीज है। Reserve biosphere of Sundarban is situated in which of the following state. Reserve biosphere जो है ना सुंदरबन का, वो कहाँ पे सिचुएटेड है, कौन सा स्टेट में सिचुएटेड है? Bihar, असम, वेस्ट बंगाल या यूपी। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में जो है ना ये सिचुएटेड है। Biodiversity act of India was pass by the parliament in which year? 1996, 2002 या 1992 या 2000 में ये पास किया गया था। Biodiversity एक्ट जो है ना ये पास किया गया था 2002 में। First national park develop in India, सबसे पहला नेशनल पार्क जो इंडिया में डेवलप हुआ था उसका क्या नाम है? Gir, Kanha national park, Jim Corbett, Kaziranga. सबसे पहला नेशनल पार्क इंडिया में डेवलप हुआ था उसका नाम है Jim Corbett. Jim Corbett. Total number of biodiversity hotspot, total biodiversity hotspot कितना है? 29, 34, 28 या 39। टोटल Biodiversity hotspot 34 है। नेक्स्ट है in India cold desert occur in. Cold desert कहाँ पे है? गुजरात या लद्दाख या माउंट आबू या ऑल ऑफ this. यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा Ladakh. Biodiversity term given by, biodiversity term कौन दिए थे? हेकल, विल्सन, वाटसन या मेंडेल। Biodiversity टर्म जो है ना ये विल्सन दिए थे। Varieties of life form on the earth is called. Varieties of life form कहने का मतलब है, जैसे यहाँ पे एग्जांपल है, ह्यूमन है, मंकी है, डंकी है, कैट है, डॉग है, ये सारे अलग-अलग लाइफ फॉर्म है जो पृथ्वी पे सर्वाइव कर रहा है। इस फॉर्म को क्या बोलते हैं? Biodiversity, इकोसिस्टम, जीन या अलील्स। इसको जो है ना इसको Biodiversity बोलते हैं। Who put global estimate at 7 million species on the earth? कौन बोले थे 7 मिलियन स्पेसीज अर्थ पे है? Robert Roy, Robert May, Wilson या नन ऑफ this.
यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा रॉबर्ट मे। रॉबर्ट मे जो है ना ये बोले थे सात मिलियन स्पेसीज अर्थ पे है। How many species are discovered, अब ये सात मिलियन तो बोले पर इसमें से कितना स्पेसीज जो है ना अभी डिस्कवर्ड है, एक million, three million, one point five million या सिक्स मिलियन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा one point five million. One point five to one point seven million जो है ना अभी तक डिस्कवर्ड हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है मैक्सिमम Biodiversity फाउंड इन, सबसे ज़्यादा Biodiversity जो है ना कहाँ पे है? अमेजोनियन रेन फॉरेस्ट में या रॉक में या साल्टी एरिया में या डिजर्ट में। मैक्सिमम Biodiversity जो है ना ये है अमेजोनियन रेन फॉरेस्ट में। नेक्स्ट है species area relation given by. Species area relation जो है ना ये कौन दिए थे? विल्सन, स्मिथ, हम्बोल्ट्ज या टैंसले। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा Humboldt. Biodiversity loss due to, biodiversity loss जो है ना ये किसके कारण हो रहा है? ओवर पॉपुलेशन के कारण या अर्बनाइजेशन के कारण या इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण या ऑल ऑफ this के कारण। Biodiversity लॉस जो है ना ये तीनों के कारण हो रहा है। ओवर पॉपुलेशन के कारण भी हो रहा है, अर्बनाइजेशन के कारण भी हो रहा है और इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण भी हो रहा है। With the change in environment, environment change हो रहा है, new more species were replace by other, बहुत ऐसे स्पेसीज जो है ना वो रिप्लेस किया गया, उसको क्या बोलेंगे? नेचुरली एक्सटिंक्शन बोलेंगे या मास एक्सटिंक्शन बोलेंगे या एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन बोलेंगे या नन ऑफ this बोलेंगे। अगर ह्यूमन एक्टिविटी के द्वारा अगर होता स्पेसीज रिप्लेस तो उसको एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन बोलते हैं। और यहाँ पे जो है ना इन्वायरमेंट के चेंज होने से ऐसा हुआ तो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है तो यहाँ पे आंसर होगा नेचुरल एक्सटिंक्शन। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? नेचुरल एक्सटिंक्शन होगा। डोडो आर, डोडो जो है ना क्या है? इंडेंजर्ड स्पेसीज है, एक्सटिंक्ट स्पेसीज है, वल्नरेबल है या नॉट इवैल्यूएट। डोडो जो है ना ये एक्सटिंक्ट स्पेसीज है। Western Ghat have greater number of amphibian species. Western Ghat जो है ना यहाँ पे काफी ज्यादा एम्फीबियन स्पेसीज है than Eastern Ghat. Which kinds of diversity does represent, कौन सा डाइवर्सिटी यहाँ पे रिप्रेजेंट होगा? वेस्टर्न घाट में जो है ना एम्फीबियन का जो स्पेसीज है वो काफी सारा है और ईस्टर्न घाट में जो है ना as compare to Western Ghat ये कम है। तो ये कौन सा डाइवर्सिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है? ऑप्शन यहाँ पे है species diversity, genetic diversity, ecological diversity या none of this. Amphibian species बोल रहा है, यानी ये जो है ना ये रिलेटेड है स्पेसीज डाइवर्सिटी से।
स्पेसिस बोल रहा है तो स्पेसिस डाइवर्सिटी से रिलेटेड होता, अगर जेनेटिक बोलता तो जेनेटिक से रिलेटेड होगा। Alpha diversity is a biodiversity present within the community present होगा या बिटवीन कम्युनिटी प्रेजेंट होगा या रेंजेस ऑफ कम्युनिटी या नन ऑफ this. ये जो है ना ये प्रेजेंट होगा within community, within community होगा। Species diversity blanks as one move from higher pole to lower altitude, यानी हाई से लो जाने पर स्पेसिस डाइवर्सिटी क्या होगा, इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, या पहले इंक्रीज करेगा उसके बाद डिक्रीज करेगा, या पहले डिक्रीज होगा उसके बाद इंक्रीज होगा। हायर एल्टीट्यूड से लोअर एल्टीट्यूड में जो है ना अगर हम लोग मूव करते हैं तो स्पेसिस डाइवर्सिटी क्या होगा, स्पेसिस डाइवर्सिटी इंक्रीज होगा, स्पेसिस डाइवर्सिटी इंक्रीज होगा। हाई एल्टीट्यूड में आप लोग देखिए, हाई एल्टीट्यूड में जो है ना वहाँ पे स्पेसिस उतना तो नहीं मिलता है, और जैसे जैसे अगर हम लोग नीचे आते हैं तो स्पेसिस जो है ना इंक्रीज करता जाता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, इंक्रीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, organisation responsible for maintaining red data book is I U C N, W W F या सी I T S या आई बी डब्ल्यू एल। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आई you C N, ये रिस्पॉन्सिबल होता है। How many species are documented to be extinct in last 500 year by IUCN Red List in two thousand four? यहाँ पे बोला जा रहा है पिछले 500 साल में, 500 साल में जो है ना कितने स्पेसीज एक्सटिंक्ट हुए हैं, कितने स्पेसीज एक्सटिंक्ट हुए हैं, 2087, 567 या 784। कितने स्पेसीज एक्सटिंक्ट हुए हैं, विलुप्त हुए हैं। यहाँ पे आंसर होगा 484। The reasons behind the conserving biodiversity have been grouped into which of the following category? Narrowly utilitarian, broadly utilitarian, ethical या all of these. कौन सा रीजन यहाँ पे होगा जिसके कारण जो है ना Biodiversity को कंजर्व किया जाए? यहाँ पे आंसर ऑल ऑफ these होगा। नैरोली यूटिलिटेरियन, ब्रॉडली यूटिलिटेरियन और इथिकल, ये तीनों रीजन करेक्ट होगा। Amazonian rain forest are considered as a lungs of the earth. यहाँ पे एक क्वेश्चन और बना, अमेजोनियन रेन फॉरेस्ट को जो है ना लंग्स ऑफ the earth कहते हैं, as they contribute blanks of the total oxygen in the earth atmosphere. कितना जो है ना ये कंट्रीब्यूट करता है ऑक्सीजन को, 10% या 15% या 20% या 30%। ये जो है ना ये टोटल से 20% जो है ना ऑक्सीजन को कंट्रीब्यूट करता है।
Ex situ conservation is used for the conservation of. Ex situ कहने का मतलब है वैसा कंजर्वेशन जो ह्यूमन के द्वारा किया जाए। ऑल प्लांट को कंजर्व किया जाता है या ऑल एनिमल्स को किया जाता है या थ्रीटेंड एनिमल्स एंड प्लांट को किया जाता है या बोथ ए एंड बी को किया जाता है। यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा threatened animal and plant. Threatened animal और प्लांट को ही कंजर्व किया जाएगा, सारे प्लांट को कंजर्व नहीं किया जाता है, सारे एनिमल को नहीं किया जाता है। Conservation in the natural habitat is, conservation जो है ना नेचुरल हैबिटेट में हो रहा है, नेचुरली हो रहा है, यानी क्या होगा, इन सेतु, एक सेतु या जू या बोटेनिकल गार्डन। यहाँ पे आंसर होगा इन सेतु, नेचुरल से है तो इन सेतु, ह्यूमन के द्वारा किया गया तो एक सेतु, और जू कहने का मतलब है एनिमल से रिलेटेड हो गया, और बोटेनिकल गार्डन यानी प्लांट से रिलेटेड हो गया। और यहाँ पे एनिमल और प्लांट के बारे में तो नहीं बोला जा रहा, यहाँ पे डायरेक्टली नेचुरल हैबिटेट के बारे में बोला जा रहा है, तो नेचुरल है तो इन सेतु होगा। Total number of biodiversity hotspot in the world is, total biodiversity hotspot जो है ना कितना है, 25, 34, 37 या 40। टोटल जो है ना टोटल 34 है, टोटल 34 है। Which one of the, which one of this is not included in biodiversity hotspot of India? Biodiversity hotspot जो है ना उसमें इंक्लूड नहीं किया गया है वेस्टर्न घाट को, हिमालयाज को, इंडो बर्मा को या नॉर्दर्न इंडियन प्लेन को। यहाँ पे आंसर होगा north Indian plain. North Indian plain जो है ना इसको इंक्लूड नहीं किया गया है Biodiversity हॉटस्पॉट में। वेस्टर्न घाट, हिमालयाज और इंडो बर्मा ये तीनों जो है ना ये तीनों को इंक्लूड किया गया है Biodiversity हॉटस्पॉट में। Ecological hotspot present in India, ecological hotspot जो है ना कितना प्रेजेंट है इंडिया में, 1, 2, 3 या 5। इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट जो है ना वो प्रेजेंट है 4, टोटल से 4 इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट प्रेजेंट है इंडिया में। Blanks national park was the first national park of India, सबसे पहला national park of India Jim Corbett है, ये नंदा देवी है, ये काजीरंगा है, ये जल्दापारा है। सबसे पहला नेशनल पार्क जो है ना ये है Jim Corbett. Which of the following group exhibit more species diversity, सबसे ज़्यादा स्पेसीज डाइवर्सिटी। ऑप्शन यहाँ पे है जिम्नोस्पर्म, एल्गी, ब्रायोफाइट्स, फंजाई। सबसे ज़्यादा स्पेसीज डाइवर्सिटी है फंजाई का।
Dudhwa national park located in. Dudhwa national park जो है ना ये कहाँ पे लोकेटेड है? हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, Bihar में या मध्य प्रदेश में? दुधवा नेशनल पार्क जो है ना ये लोकेटेड है उत्तर प्रदेश में। Which of the following is an example of ex situ conservation? Ex situ conservation का एग्जाम्पल क्या होगा? एक्स सितु कंजर्वेशन कहने का मतलब है वैसा कंजर्वेशन जो ह्यूमन के द्वारा किया जाए। ऑप्शन यहाँ पे है seed bank, sacred grove, national park, all of this. यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सीड बैंक। यहाँ पे आंसर क्या होगा? सीड बैंक होगा। Kanha national park is famous for. Kanha national park जो है ना ये फेमस है क्रोकोडाइल के लिए या टाइगर के लिए या बर्ड के लिए या नन ऑफ this के लिए। कान्हा नेशनल पार्क जो है ना ये फेमस है टाइगर के लिए। Kaziranga national park famous for. Kaziranga national park जो है ना ये फेमस है टाइगर के लिए, लायन के लिए, क्रोकोडाइल के लिए, राइनोसेरस के लिए। काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ना ये फेमस है राइनोसेरस के लिए। Gir sanctuary is famous for. Gir sanctuary famous है लायन के लिए, बर्ड के लिए या डॉग के लिए या कैट के लिए। गिर सेंचुरी जो है ना ये फेमस है लायन के लिए। First national park develop in India, सबसे पहला नेशनल पार्क, ये आंसर होगा जिम कॉर्बेट, काफ़ी बार आया है। Rhino sanctuary is located in. Rhino sanctuary जो है ना ये कहाँ पे लोकेटेड है? Bihar में है, असम में है या मध्य प्रदेश में है या झारखंड में है? राइनो सेंचुरी जो है ना ये असम में लोकेटेड है। First biosphere reserve was establish in 1986। यहाँ पे एक और क्वेश्चन बन रहा है, सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व जो है ना ये स्टेबलाइज कब हुआ था? तो आंसर यहाँ पे होगा 1986। नीलगिरी में हुआ था, या नंदा देवी में हुआ था, या रैन ऑफ कुछ में हुआ था, या सुंदरबन में हुआ था। ये जो है ना ये स्टेबलाइज हुआ था at the Nilgiri, at Nilgiri. Nanda Devi biosphere reserve is found in. Nanda Devi biosphere reserve जो है ये कहाँ पे फॉर्म है? उत्तराखंड में है, असम में है, हिमाचल प्रदेश में है या आंध्र प्रदेश में है? नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये उत्तराखंड में है। Red data book list of extinct species होगा या इंडेंजर्ड स्पेसीज होगा या वल्नरेबल होगा या ऑल ऑफ this होगा। रेड डाटा बुक में ये तीनों आएगा, एक्सटिंक्ट स्पेसीज भी आएगा, इंडेंजर्ड स्पेसीज भी आएगा और वल्नरेबल भी आएगा। तो ऑब्जेक्टिव समाप्त हो गया। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.